आज मैं आपके लिए एक healthy नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ। खास बात यह है कि इस रेसिपी को बनाने के लिए हम सिर्फ एक से डेढ़ छोटी चम्मच घी ही यूज़ करेंगे और ये नाश्ता बहुत ही healthy होगा, साथ में खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और बनाने में सिर्फ पाँच से छः मिनट लगती है। तो I hope friends आपको ये जो रेसिपी है पसंद आएगी। तो चलिए बनाते हैं।
तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें लेना है 1 कप चावल। तो चावल आप जो भी घर में है आप वो ले सकते हैं। साथ में ही एक चौथाई कप मूंग की दाल। तो मैंने यहाँ इन दोनों ही चीज़ों को करीबन दो से तीन घंटे पानी में भिगो कर रख दिया था और फिर इसका पानी भी निकाल लिया। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये दोनों चीज़ें जो हैं फूल गई हैं। अब इनको हम डालेंगे जार के अंदर
और साथ में ही इसके डालेंगे आधा कप फ्रेश वाली दही। तो कोशिश कीजिएगा फ्रेंड जो दही है वो खट्टी ना हो, अगर खट्टी दही होगी तो फिर नाश्ते का इतना बढ़िया टेस्ट नहीं आएगा। साथ में ही दो से तीन हरी मिर्ची डालेंगे। तो मैंने जो ये हरी मिर्ची यूज़ किया है ये तीखी नहीं है ज़्यादा, तो हरी मिर्ची को आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। डेढ़ से दो इंच अदरक का टुकड़ा डालेंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम पीस लेंगे। तो कोशिश करना फ्रेंड्स इस स्टेज में पानी का जो यूज़ है वो कम से कम हो। अगर आपको ऐसा लगे कि बिल्कुल भी नहीं पीस रही है तो आप यहाँ एक आधा टेबलस्पून पानी इसमें डाल सकते हो। तो पीसने के बाद इसका इस तरीके का हमें टेक्सचर तैयार करना है। तो ये हल्का सा दरदरा ही रहेगा, बिल्कुल फाइन पेस्ट नहीं बनेगा। तो अब ये जो पेस्ट है इसके अंदर हम डालेंगे सब्जियां। तो सब्जियां आप अपनी मनपसंद ले सकते हैं, जो भी सब्जियां आपके पास है या जो आपको पसंद है उसी के हिसाब से आप सब्जियां यहाँ डाल सकते हैं। मैंने यहाँ लिया एक medium size का बारीक कटा हुआ प्याज, एक medium size की शिमला मिर्च, एक medium size का टमाटर, एक medium size का आलू, इसको मैंने कद्दूकस करके यूज़ किया है, साथ में बारीक कटा हुआ धनिया और इसमें करीबन डेढ़ से दो टेबलस्पून में डाल रही हूँ पानी। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आप इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो देख सकते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरीके की कंसिस्टेंसी हमें बनानी है। ये ना तो बिल्कुल पतली है और ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी है, तो मीडियम कंसिस्टेंसी का हमें ये बैटर तैयार करना है। अब इस बैटर के अंदर हम डालेंगे मसाले। तो यहाँ मैंने लिया है एक छोटी चम्मच कुटा हुआ धनिया, आधी छोटी चम्मच रेड चिली पाउडर, एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, एक चौथाई टीस्पून काला नमक और टेस्ट के हिसाब से सादा नमक। अच्छा फ्रेंड्स, अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें जो लाल मिर्च का पाउडर उसको स्किप भी कर सकते हैं या फिर इसकी जो क्वांटिटी है वो थोड़ी कम भी कर सकते हैं। अब इन सारी मसालों को अच्छे से हम बैटर में मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये बैटर हमारा बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी में दोबारा से आपको दिखा रही हूँ। तो इस तरीके का हमें ये बैटर बनाना है। अब इस बैटर में से हम करीबन चार कड़छी जो है बैटर अलग से निकाल लेंगे। तो जो ये चार कड़छी बैटर हमने निकाला है इसके अंदर हम दो पिंच डाल देंगे इनो फ्रूट सॉल्ट। इससे जो नाश्ता है वो बहुत ही स्पंजी बनेगा, जिससे खाने में भी और ज़्यादा टेस्टी लगेगा। इनो की जगह यहाँ पर आप बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। बस इनो डालने के बाद एक बार इसको अच्छे से हम एक ही डायरेक्शन में चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आप ध्यान रखिएगा, इनो या बेकिंग सोडा जो भी आप डालें वो हमें सारे बैटर में नहीं डालना है। जितना हम
एक बार में बना रहे हैं, बस उसी स्टेज पर हमने इसमें इनो डालते जाना है। तो बस ये बैटर हमारा तैयार है। अब इसके बाद एक बार हम तवे को मीडियम गर्म कर लेंगे। उसके बाद इस पर थोड़ा सा ऑयल डाल के पूरे तवे पे अच्छे से फैला देंगे ताकि जो नाश्ता है ना वो चिपके नहीं। बस अब सेंटर में एक छोटी चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल की जगह आप यहाँ पर बटर या फिर घी भी डाल सकते हैं। तो बस कड़छी में बैटर लेंगे और इसके सेंटर में इस तरीके से डाल देंगे। बस अब इसे हम ढकेंगे और धीमी आंच पे करीबन दो तीन मिनट सेकने देंगे या फिर जब तक सेकेंगे जब तक कि जो इसकी ऊपर की सरफेस है ना वो आपको ड्राई ना नज़र आने लगे। अब इस बीच में आपने ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि आंच को धीमे पर ही रखना है, तेज़ बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि आपने पता ही है कि हमने जितनी भी चीज़ें यूज़ की है वो सारी कच्ची इस्तेमाल की हैं। अगर इसको हम तेज़ आँच पे कुक करेंगे तो वो कच्ची रह जाएंगे और खाने में फिर टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो दो तीन मिनट सेकने के बाद आप देख सकते हैं इसकी जो ऊपर की लेयर है वो ड्राई हो गई है। तो अब ये जो ऊपर वाली साइड है ना इसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल या फिर घी लगा लेंगे और उसके बाद पलटे से इस तरीके से इसको पलट देंगे और इसी तरीके से हम दूसरी तरफ से भी इसको सेक लेंगे। तो मैं यहाँ एक एक करके नाश्ता बना रही हूँ, आप चाहें तो एक ही टाइम पे तीन से चार नाश्ते भी इस तवे पे आप बना सकते हैं। तो बस दो तीन मिनट सेकने के बाद ये हमारा जो नाश्ता है बनकर बिल्कुल तैयार है। आपने देखा कितना आसान है इसको बनाना और बहुत ही ज़्यादा healthy और टेस्टी नाश्ता बनाया। तो इसी तरीके से हम बाकी का जो बैटर है उसके भी ये नाश्ते बनाकर तैयार कर लेंगे। तो बस तैयार है ये हमारा मूंग दाल और chawal ka nashta. आपने देख ही लिया फ्रेंड्स, बिल्कुल आसान है इसको बनाना। अगर पहले से आपने दाल चावल भिगो के रखा है तो करीबन आठ से नौ मिनट में ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है और ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट और स्पंजी बना है आप देख सकते हैं। इस नाश्ते को आप अपनी मनपसंद सॉस या चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। I hope friends आज नाश्ते की ये रेसिपी आपको पसंद आई है। अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो जाते जाते प्लीज़ आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए किया कीजिए फ्रेंड्स, और शेयर भी कर सकते हैं आप इसे अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ में। और ऐसे ही सिंपल सी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ में।